नमस्कार दोस्तों, अगर आप वज़न घटाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जब भी अपना वज़न चेक करते हैं तो आपको निराशा ही दिखती है और पता चलता है कि पूरे हफ़्ते में कई बार भूखे रहकर और मुश्किल एक्सरसाइज करके भी दो किलो वज़न कम होना तो दूर की बात है 200 ग्राम भी नहीं कम होता है। तो इसके पीछे 90 परसेंट चांसेस हैं कि आप डाइट तो कर रहे हैं, लेकिन सही डाइट नहीं कर रहे। यानी कि आप अपनी डाइट में कई कार्बोहाइड्रेट्स वाले खाने को शामिल कर रहे हैं, जिन्हें कम खाने से भी कैलोरी के सेवन की मात्रा बढ़ जाती है। इसलिए अपना वज़न और पेट की लटकती हुई चर्बी को कम करने के लिए आपको अपनी डाइट में हाई कार्बोहाइड्रेट वाले foods की जगह हाई फाइबर foods को शामिल करना होगा। और आपकी मदद के लिए आज के इस वीडियो में हम आपको 12 ऐसे foods के बारे में बताने वाले हैं, जिन्हें अपनी डाइट में शामिल करके आप अपना वज़न कम कर सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करें उसके पहले प्लीज़ आप हमारे चैनल Health and Joy को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि फ्यूचर में आप हमारे कोई भी वीडियोस मिस ना करें। नंबर वन, पीनट बटर। मूंगफली के मक्खन की एक सर्विंग में आपको 8 ग्राम प्रोटीन्स और 4 ग्राम फाइबर मिलता है, जो कि आपकी बॉडी के ग्लाइसेमिक लोड को स्टेबल करके आपके पेट को लंबे समय तक भरा हुआ रखता है। साथ ही प्रोटीन आपके मसल मास को बढ़ाकर फैट बर्निंग की प्रोसेस को फास्ट करता है। तो जब भी भूख लगे, रोटी या आटा ब्रेड पीनट बटर लगाइए और मजे से खाइए। बस यहाँ ये बात जरूर चेक कीजिएगा कि आप जो भी पीनट बटर यूज करें उसके इंग्रेडिएंट्स में सिर्फ पीनट्स, सॉल्ट और थोड़ा सा ऑयल हो, उससे ज्यादा कुछ नहीं। नंबर टू, चिकपीस। अगर आप high fibre, plant based protein, immunity boosting antioxidants और पेट में जमा गैस यानी ब्लोटिंग को मिटाने वाले मिनरल्स से भरपूर खाने की तलाश में हैं, तो पेश है आपके सामने छोले यानी चिकपीस। इस बेस्ट WeightLossFood को आप बॉईल करके खा सकते हैं, सूप, सैलेड और छोले टिक्की जैसी वैरायटीज में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा सुबह के नाश्ते और शाम को लगने वाली भूख के लिए चना चाट एक बेहतर फूड ऑप्शन है। नंबर थ्री, पंपकिन। दोस्तों, देश के कई लोगों के घरों में जब कद्दू की सब्जी बनती है तो उन्हें वो दिन त्योहार जैसा लगता है। ऐसा हो भी क्यों ना, क्विनोआ से भी ज्यादा फाइबर और केले से भी ज्यादा पोटेशियम वाली ये सब्जी खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी होती है। तो अगली बार जब भी आपको भूख लगे तो वजन बढ़ने की टेंशन के बिना आप कद्दू की कोई भी वैरायटी बनाकर खाइए। नंबर फोर, पोटैटो। आलू का नाम सुनते ही सबके मन में ये बात आती है कि आलू से तो वजन बढ़ता है। तो दोस्तों, ये बात सच है, लेकिन आलू खाने से तब वजन बढ़ता है जब आप पूरा दिन आलू खाते हो। हफ्ते में तीन दिन तेल में बनी हुई आलू की सब्जी खाते हो और आलू से बने फ्रेंच फ्राई जैसे जंक फूड को खाते हो। इसके अलावा बॉयल किया हुआ आलू पोटेशियम और फाइबर से भरपूर होता है, जो पेट में ब्लोटिंग को कम करने और सोडियम लेवल को बैलेंस करने का काम करता है। तो आलू खाने से वजन बढ़ता है, इस मिथ को अपने दिमाग से निकालिए और हफ्ते में दो तीन बार एक से दो बॉयल आलू मजे से खाइए। नंबर फाइव, आमंड्स। ठंडी के मौसम में ड्राई फ्रूट्स को भला हम कैसे भूल सकते हैं। कई रिसर्च के मुताबिक बादाम हेल्दी फैट और प्रोटीन से भरपूर होती है और बादाम का रेगुलर सेवन करने से शरीर में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है। साथ ही बादाम हमारे शरीर के मेटाबॉलिक रेट को सुपरचार्ज कर देते हैं। इन सभी फायदों की वजह से रोजाना बादाम का सेवन करने से वजन कम होता है और शरीर स्वस्थ रहता है। आप सुबह ब्रेकफास्ट में रात भर भिगोई हुई चार से पांच बादाम या फिर शाम के नाश्ते में चार पांच बादाम खा सकते हैं।
Number six, olive oil. आपने कई फिटनेस एक्सपर्ट को कहते हुए सुना होगा कि वज़न घटाना है तो अपने खाने को ऑलिव ऑयल में पकाकर खाइए। वेजिटेबल सैलड में थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डालकर खाइए। जानते हैं ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि ऑलिव ऑयल आपको पेट भरा होने का एहसास करवाता है और आप कम खाते हैं। इसके अलावा एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट शरीर में इन्फ्लेमेशन यानी सूजन को कम करते हैं, जिसकी वजह से आपका शरीर फूला हुआ नहीं लगता और आप पतले दिखते हैं। इसका एक और फ़ायदा है कि शरीर में सूजन और दर्द नहीं होगा तो आप ज़्यादा एक्टिव होकर एक्सरसाइज और वर्कआउट कर पाएँगे। तो आज से ही ऑलिव ऑयल को अपनी डाइट में शामिल करना शुरू कर दीजिए। नंबर सेवन, बीन्स। ये शब्द सुनकर ही राजमा चावल के फैंस की आँखों में चमक आ जाती है। और सच बताऊँ तो मेरी भी फेवरेट डिश राजमा चावल ही है। दोस्तों, beans plant based protein, minerals और कुछ बी विटामिन का भंडार है। साथ ही बीन्स सोल्यूबल फाइबर रिच भी होते हैं, जिसकी वजह से आपके शरीर को बीन्स को पचाने में ज़्यादा समय लगता है और आपको बार बार भूख नहीं लगती। तो अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो बीन्स को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए, लेकिन ध्यान रखिए आपको ज़्यादातर बॉयल किए हुए बीन्स को ही खाना है और अगर ज़्यादा मन करे तो थोड़े से राजमा चावल बेझिझक खा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि राजमा ज़्यादा और चावल कम, इस कॉम्बिनेशन को मेंटेन करना है। Number eight, quinoa. कई भारतीय लोगों को ये नया नाम लग सकता है, लेकिन बता दें कि पड़ोसी देशों में वज़न घटाने के लिए सभी लोग किनोआ को अपनी डाइट में शामिल करते हैं, क्योंकि quinoa fibre rich, protein rich और एमिनो एसिड रिच फ़ूड है। साथ ही इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी लो होता है। और टेस्ट की बात करें तो यकीन मानिए जब आप एक बार किनोआ खाएँगे तो आप इसे रोज रोज खाएँगे। वेट लॉस के लिए इसे अपनी डाइट में शामिल करने की बेस्ट मील ब्रेकफास्ट है। नंबर नाइन, बनाना। आलू की तरह बनाना के लिए भी कई लोगों का वही मिथ है कि केला खाने से वज़न बढ़ता है। तो मेरे दोस्त, कंग्रेचुलेशंस, आप सही हो, लेकिन वेट पूरी तरह से नहीं, क्योंकि वेट गेन तब होता है जब हम दिन में चार से पाँच बनाना खाते हैं। रोजाना एक बनाना खाने से कोई वेट गेन नहीं होता, बल्कि पोटेशियम और मैग्नीशियम से भरपूर केले को वज़न घटाने के लिए अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए, क्योंकि प्रोसेस फ़ूड को खाने की वजह से आपके पेट में जो गैस की ब्लोटिंग जमा हो जाती है ना, उसे केला कम करता है। वहीं प्लांट बेस्ड प्रोबायोटिक्स से भरपूर केला पेट में गुड बैक्टीरियाज को बढ़ाता है। इसलिए अगर आप बनाना के शौकीन हैं तो वज़न बढ़ाने की फ़िक्र किए बिना पीनट बटर सैंडविच को खाने का लुत्फ उठाइए। Number ten, tomato. ककड़ी की तरह टमाटर में भी 95% पानी होता है और इस ठंड के मौसम में जब हम ज़रूरत जितना पानी पीना भूल जाते हैं, तब ये वाटर रिच वेजिटेबल आपके शरीर में पानी की ज़रूरत को पूरा करती है। साथ ही ज़्यादा नमक का सेवन करने की वजह से पेट में जो एक्स्ट्रा पानी जमा हो जाता है, उस वाटर रिटेंशन को टमाटर कम करता है, जिसकी वजह से आपका वज़न कम होता है। नंबर इलेवन, साइट्रस फ्रूट्स। इन फलों में मौसमी, नारंगी, नींबू, चकोतरे जैसे फल शामिल हैं। साइट्रस फ्रूट्स में पोटेशियम और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि शरीर में सूजन कम करते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, बड़े हुए वजनी लोगों का पेट, थाइज, पैर और हाथ सिर्फ़ फैट की वजह से मोटे नहीं होते, बल्कि सूजन की वजह से भी शरीर फूला हुआ और मोटा दिखता है। और जब सूजन कम होगी तो अपने आप ही शरीर पतला दिखने लगेगा। और अभी तो कुछ साइट्रस फ्रूट्स जैसे कि ऑरेंजेस का सीजन चल रहा है, तो आप खुद से इन फलों के महँगे होने का बहाना भी नहीं कर सकते।
Number twelve, herbs and spices. जब भी खाने का स्वाद बढ़ाने की बात आती है तो मसालों और जड़ी बूटियों की याद सबसे पहले आती है, लेकिन जब वज़न कम करने की बात आती है तब इनके प्राकृतिक गुणों को हम भूल जाते हैं। हल्दी, जीरा, मेथी दाना, दालचीनी, अलसी, सौंफ, काला नमक और काली मिर्च जैसे सभी स्पाइसेस वज़न कम करने में हमारी मदद करते हैं, जिनके लिए इनका इस्तेमाल करने के तरीके अलग-अलग हैं और उस टॉपिक पर ऊपर हमने एक वीडियो बनाया हुआ है जिसकी लिंक आपको ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसे वहां से देख सकते हैं। फिलहाल इतना ही कहेंगे कि वजन घटाने के लिए आयुर्वेद में भी इन मसालों और जड़ी बूटियों को अपनी डाइट में शामिल करने के लिए कहा गया है, इसीलिए इन्हें रेडीमेड सॉस और चटनी की जगह इन लो कैलोरी मसालों का इस्तेमाल करके अपना खाना टेस्टी बनाइए और बोनस में इनसे मिलने वाले फायदों का लाभ उठाइए। इन टॉप ट्वेल्व foods के अलावा भी वजन कम करने में मदद करने वाले फूड्स की लिस्ट बहुत लंबी है, जिनके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही ऊपर बताए टॉप ट्वेल्व WeightLossFoods में से आपको कौन सी फूड आइटम सबसे ज़्यादा पसंद आई वो भी बताइए। तो दोस्तों फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल Health and Joy को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में भी हमारी ओर से आपको वजन घटाने के लिए ईजी, इफेक्टिव और स्पेशल टिप्स मिलती रहे। Thank you very much.